नमस्कार, आप देख रहे हैं Real Express. देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं अंजना आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे, लेकिन मुख्य समाचारों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सबरीमाला मंदिर के आज से खुलने जा रहे कपाट, कितने श्रद्धालु रोजाना कर सकेंगे दर्शन, जानें पूरी डिटेल। थर थर कांपेंगे चीन और पाक, भारत ने पिनाका रॉकेट लॉन्चर सिस्टम का किया सफल परीक्षण, फ्रांस भी खरीदने में दिखा चुका रुचि। भारत में नौकरी करने वाले कर्मचारी क्या नहीं है खुश, काम पर कैसा करते हैं महसूस, सामने आई दिलचस्प रिपोर्ट। इन वजहों से साल दर साल भयावह होती जा रही दिल्ली में प्रदूषण की समस्या, दिल्ली एनसीआर में लगाया गया जीआरएपी थ्री। इस बार कड़ाके की ठंड के आसार नहीं, मैदानी इलाकों में तापमान सामान्य से चार पाँच डिग्री ज्यादा। ये तो थी सुर्खियां, आप चलते हैं बड़ी खबरों की ओर। दुनिया भर में सबरीमाला मंदिर काफी प्रसिद्ध है। भक्त मंदिर के दर्शन करने का बेसब्री से इंतजार करते हैं। वहीं अब भक्तों का इंतजार खत्म होने वाला है। सबरीमाला में अयप्पा मंदिर आज शाम पाँच बजे खोला जाएगा। भक्तों को दोपहर एक बजे से पहाड़ी पर चढ़ने की अनुमति दी जाएगी। शुक्रवार को और शनिवार को सुबह तीन बजे से मंदिर के दर्शन की अनुमति होगी। वार्षिक मंडलम मकर विलक्कू तीर्थ यात्रा सीजन की शुरुआत के साथ सबरीमाला में अयप्पा मंदिर भक्तों के लिए अपने दरवाजे खोलने के लिए तैयार है। निर्वर्तमान मेलसंधि यानी मुख्य पुजारी पीएन महेश नंबूथिरी शाम पाँच बजे मंदिर का गर्भगृह खोलेंगे। भारत ने गुरुवार को एक बार फिर बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए पिनाक हथियार प्रणाली के उड़ान परीक्षण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। रक्षा मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि इन परीक्षणों के दौरान रॉकेटों के व्यापक परीक्षण के माध्यम से प्रोविजनल स्टाफ क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट यानी पीएसक्यूआर के मापदंडों जैसे कि रेंजिंग सटीकता, स्थिरता और सैल्वो मोड यानी सैल्वो तोपखाने या अग्नियास्त्रों का एक साथ इस्तेमाल है, जिसमें लक्ष्य को भेदने के लिए तोपों से गोलीबारी शामिल है। में कई लक्ष्यों पर निशाना साधने की दर का आकलन किया गया है। देश का अधिकतर युवा आज नौकरी कर रहा है। ऐसे में जब आप कहीं भी काम करते हैं तो वहाँ सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है जगह का माहौल। अगर माहौल अच्छा नहीं है तो इससे कर्मचारी का मनोबल भी गिर जाता है। काम करने में कर्मचारियों को किस चीज़ का सबसे ज़्यादा अच्छा प्रभाव पड़ता है और कौन सी ऐसी चीज़ है जो उनके काम में बाधा डालती है, इसको लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है। वैश्विक जॉब साइट इंडीड की एक रिपोर्ट के अनुसार इंटरव्यू में शामिल तिरसठ प्रतिशत से अधिक कर्मचारियों ने कहा कि वे नेतृत्व की सराहना को महत्व देते हैं, जो दर्शाता है कि यह मनोबल बढ़ाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। रिपोर्ट से पता चलता है कि भारत में तिरसठ प्रतिशत से अधिक कर्मचारी कार्यस्थल पर पहचान चाहते हैं। दिल्ली में प्रदूषण बेहद खतरनाक स्तर पर बना हुआ है। हवा में स्थानीय प्रदूषण के साथ ही पराली के धुएं की हिस्सेदारी तीस फीसदी तक पहुंच चुकी है। हवा में बुधवार को प्रदूषण का स्तर सात गुना तक दर्ज किया गया। घटते तापमान और बढ़ती आर्द्रता ने प्रदूषण की स्थिति को और खतरनाक बना दिया है। हालात की गंभीरता को देखते हुए शुक्रवार सुबह से पूरे दिल्ली एनसीआर में ग्रैप के तीसरे चरण को लागू कर दिया गया है। इसके तहत कई तरह की गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। कई प्रयासों के बावजूद दिल्ली में वायु प्रदूषण की समस्या भयावह होती जा रही है। कभी पराली के धुएं को दिल्ली के प्रदूषण की मुख्य वजह बताया जा रहा है तो कभी गाड़ियों के धुएं को।
मानसून की शुरुआत से ही कहा जा रहा था कि इस वर्ष ला नीना के असर से कड़ाके की ठंड पड़ेगी, किंतु अभी तक प्रशांत महासागर में ला नीना सक्रिय नहीं हुआ है। मौसम विज्ञानी मान रहे हैं कि अगर दिसंबर में भी ला नीना की स्थिति बनती है तो कमजोर ही रहेगी, अवधि भी कम होगी। इससे न अत्यधिक ठंड पड़ेगी और न ही सर्दी के महीनों में ज़्यादा हिमपात होगा। भारत का मौसम प्रशांत महासागर की स्थितियों पर निर्भर करता है। प्रशांत के पानी के गर्म होने पर अल नीनो और ठंडा होने से ला नीना सक्रिय होता है। सामान्य तौर पर ला नीना अप्रैल महीने में उभरता है, नवंबर में चरम पर होता है तथा मार्च तक समाप्त हो जाता है, किंतु इस बार अभी तक ला नीना का अता पता नहीं है, जबकि नवंबर आधा बीत चुका है। कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें। देश और दुनिया की बड़ी खबरें के साथ अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए Real Express.